तो बच्चों, आज के क्लास में हम बात करेंगे परीक्षण प्रशासन के बारे में। परीक्षण प्रशासन क्या होता है और ये परीक्षण प्रशासन क्यों ज़रूरी होता है, इसके संबंध में हम बात करेंगे। और ये जो टॉपिक परीक्षण प्रशासन है, ये आपका क्या है, M A.2nd Year तृतीय सेमेस्टर मनोविज्ञान पेपर थर्ड, जिसका नाम है साइकोलॉजिकल असेसमेंट, इसके अंतर्गत यूनिट फर्स्ट का ये टॉपिक है। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको psychology से रिलेटेड इसी तरह के कंटेंट मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि Test Adminstration क्या होता है, परीक्षण प्रशासन क्या होता है, परीक्षण किसे कहते हैं, इसका अर्थ, परिभाषा, लक्ष्य, उद्देश्य सबके बारे में क्लास हो चुका है। आप चैनल पर विजिट करिए और सभी का प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट आप चेक करिए। अगर कोई टॉपिक आपको नहीं मिल रहा है तो आप जो है चैनल, चैनल पे वीडियो वाले सेक्शन में जाएं और वहां पे सर्च करें उस टॉपिक को, वो टॉपिक आपको मिल जाएगा। तो देखिए, मनोविज्ञान में परीक्षण प्रशासन से तात्पर्य होता है मनोवैज्ञानिक परीक्षणों की प्रबंधन प्रक्रिया। यानी कि मनोविज्ञान में परीक्षण प्रशासन से यह तात्पर्य होता है कि जो मनोवैज्ञानिक परीक्षण बनाए गए हैं व्यक्ति के व्यवहारों, व्यक्ति की विशेषताओं को मापने के लिए, उसको कैसे अच्छे से तरीके से लागू कर किया जाए, अच्छे तरह से लागू करके कैसे हम वो, वो उसे सुचारू रूप से नहीं आ, मतलब कैसे उसको हम सुचारू रूप से लागू कर सकें, उसी को हम क्या करते हैं, परीक्षण प्रशासन। प्रशासन प्रशिक्षण प्रशासन मतलब होता है परीक्षण से संबंधित तमाम चीज़ों की व्यवस्था करना या प्रबंधन करना ही परीक्षण प्रशासन है। क्लियर हुआ? इसमें विभिन्न प्रशासनिक क्रियाएं शामिल होती हैं। ठीक है, मतलब कि प्र, जो परीक्षण प्रशासन है उसमें विभिन्न प्रशासनिक क्रियाएं शामिल होती हैं जो मानव मानसिक प्रक्रियाओं और व्यवहार की विशेषताओं को मापन मूल्यांकन करने के लिए की जाती है। ठीक है, समझिए आप कि जो व्यक्ति के मानसिक प्रक्रियाओं और व्यवहार की विशेषताओं का मापन करने के लिए, मूल्यांकन करने के लिए की जाती है और की जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, परीक्षण प्रशासन बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे हम देखते हैं। जो भी हमने बात किया था इसमें विभिन्न प्रशासनिक क्रियाएं शामिल होती है, तो कौन सी प्रशासनिक क्रियाएं शामिल होती हैं उसको हम देखते हैं। देखिए, मनोविज्ञान में परीक्षण प्रशासन निम्नलिखित कार्यों को करने के लिए किया जाता है। सबसे पहला है कि स्पष्ट निर्देश, प्रोवाइड क्लियर इंस्ट्रक्शन। देखिए, परीक्षण प्रबंधकों को स्पष्ट और मानकीकृत निर्देश देने की जिम्मेदारी है ताकि सभी परीक्षार्थी आगे बढ़ने से पहले एक ही जानकारी प्राप्त करें। यानी कि जो भी टेस्ट आप अप्लाई कर रहे हैं मनोविज्ञान में, मान लीजिए हमने कोई परीक्षण लागू कर रहे हैं किसी व्यक्ति के ऊपर या एक किसी क्लास के ऊपर, ठीक है, मान लीजिए बुद्धि परीक्षण हम लागू कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बच्चों को एकदम क्लियर इंस्ट्रक्शन देंगे, एक स्पष्ट जानकारी देंगे कि कैसे टेस्ट करना है, कैसे आपको टिक लगाना है, कैसे आपको हल करना है, तमाम प्रोसेस की हम क्लियर इंस्ट्रक्शन देंगे सभी सभी बच्चों को एक समान, ठीक। तो पहला जो हम परीक्षण प्रशासन में परीक्षण प्रबंधकों को कार्य करना पड़ता है वो स्पष्ट निर्देश का। दूसरा है परीक्षण की शर्तों की निगरानी करना, यानी कि मॉनिटरिंग टेस्टिंग कंडीशन, ठीक, मतलब परीक्षण की जो शर्त है उसका निगरानी करना, यानी कि परीक्षण प्रबंधकों को ऐसे वातावरण निर्माण करने की जिम्मेदारी है जो परीक्षण के लिए उपयुक्त हो, जिसमें शोर, प्रकाश, सीटिंग व्यवस्था को चलाना शामिल है। यानी कि परीक्षण प्रबंधकों की यह जिम्मेदारी बनती है कि जिस वातावरण में आप बच्चों का टेस्ट करवा रहे हैं या किसी भी व्यक्ति का टेस्ट करा रहे हैं, वहाँ का वातावरण सही होना चाहिए, उसमें क्या है, ज़्यादा शोरगुल नहीं होना चाहिए, प्रकाश की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए और सीटिंग व्यवस्था यानी कि बैठने की व्यवस्था क्या है, अच्छी होना चाहिए। तीसरा, सामग्री का समय पे वितरण और संग्रहण। परीक्षण प्रबंधकों की यह भी जिम्मेदारी बनती है कि जो भी परीक्षण लिया जा रहा है या जो भी टेस्ट लिया जा रहा है उससे संबंधित जो भी सामग्री है इसको समय से टाइमली उसको हम सभी बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट करें, वितरित करें और एग्जाम ख़त्म होने पर उसको हम सभी बच्चों से क्या है कलेक्ट करें। ये क्या है, परीक्षण प्रशासन के अंतर्गत ही आता है। चौथा है न्यायमूलता सुनिश्चित करना, इंश्योरिंग फेयरनेस, यानी कि भेदभाव रहित परीक्षण कराने की जिम्मेदारी भी परीक्षण प्रबंधकों की है और ये भी परीक्षण प्रशासन की ये के अंतर्गत आता है। जैसे मान लीजिए यूपी बोर्ड का परीक्षा कराया जा रहा है तो उसमें भी प्रशासक होते हैं, प्रबंधक, सबको जिम्मेदारी दी जाती है जो परीक्षा को संपन्न अच्छे से करवाता है। तो वो क्या करेगा, उसका जो रिश्तेदार है उसे वो नकल करवाएगा और बाकी को नकल नहीं करवाएगा, तो ये भेदभाव रहित नहीं हुआ, ये भेदभाव रहित परीक्षण नहीं हुआ। तो क्या करेगा, सभी को एक समान बिना पक्षपात के, बिना भेदभाव के जब आ, टेस्ट कराया जाता है तो उसी को भेदभाव रहित परीक्षण कहते हैं और इसी को न्याय मूलता सुनिश्चित, जो मानक है, नियम है, मूल्य है, उसके अनुसार चीज़ों को करवाना, ठीक। पांचवा है तकनीकी सम, तकनीकी समस्याओं का संचालन, हैंडलिंग टेक्निकल इश्यूज। यदि आप जो टेस्ट करवा रहे हैं उसमें क्या है, टेक्निकल चीज़ों का यूज हुआ है तो उससे जुड़े विशेषज्ञ भी आपके साथ होना चाहिए, जिससे जब भी टेक्निकल इशू कोई आए तो उसको तुरंत सॉल्व कर दे और जो भी टेस्ट दे रहा है उसे कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कई एग्जाम आज के समय में क्या हो गया है, कंप्यूटर बेस्ड हो गया है, सीबीटी, ठीक है, कंप्यूटर के माध्यम से हो रहा है, तो ये क्या है, एक तरह से ये टेक्निकल टेस्ट हो गया है, तो इसमें एक टेक्निकल एक्सपर्ट का होना ज़रूरी है। तो ये परीक्षण प्रबंधक की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने पास टेक्निकल एक्सपर्ट रखे और जब ज़रूरत पड़े तो क्या है, तुरंत जो भी समस्या है उसका समाधान करे, जिससे बच्चों को कोई दिक्कत ना हो।
छठवां छठवां है नैतिक मानकों का पालन। ठीक है, जो नैतिक मानक बनाए गए हैं किसी भी टेस्ट के लिए, जो आचार संहिता है किसी भी टेस्ट का, उसका पालन करने की जिम्मेदारी भी परीक्षण प्रशासन के अंतर्गत आती है और ये जिम्मेदारी परीक्षण प्रबंधकों को उठाना पड़ता है। ठीक है, और जो भी परीक्षण दे रहा है व्यक्ति, जो भी उसका रिजल्ट आए, उसकी गोपनीयता और उसकी जवाबदेही भी क्या है, किसके प्रति रहती है, परीक्षण प्रशासन की जिम्मेदारी होती है, परीक्षण प्रबंधक की। सतवां है अंकन और व्याख्या, स्कोरिंग एंड इंटरप्रिटेशन। देखिए, कुछ परीक्षण प्रशासक क्या है, मूल्यांकन स्कोर करने में भी शामिल हो सकते हैं, जबकि अन्य परिणामों की व्याख्या करने पर ही ध्यान केंद्रित करते हैं। क्यों? अधिकतर क्या है, जो परीक्षण प्रशासक होते हैं या परीक्षण प्रबंधक होते हैं, वो स्कोरिंग एंड इंटरप्रिटेशन में भी शामिल होते हैं। वो देखते हैं, वो ये सिक्योर करते हैं कि जो भी हमने टेस्ट लिया है उसका अच्छे से मूल्यांकन हो रहा है या अंकन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जिससे उस टेस्ट की विश्वसनीयता और वैधता बनी रहे। तो इस तरह से what is test administration, परीक्षण प्रशासन क्या है, परीक्षण प्रशासन किसे कहते हैं, इसके बारे में हमने डिटेल से आज के क्लास में समझा। आगे क्लास में इससे संबंधित हम समझेंगे कि what is rapport in psychology, what is test anxiety in psychology and what is test construction, यानी कि परीक्षण निर्माण की प्रक्रिया या सोपान समझेंगे। तो इसी तरह की वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर से आप क्लिक करें, जिससे मैं जब भी इस तरह की वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो जाए। आप जैसा कि आप जानते हैं कि आपके चैनल पे यूजी की क्लासेज हो चाहे पीजी क्लासेज हो, सभी क्लासेज चल रही हैं और जल्द ही इस चैनल पे आपको बीपीएससी या state paper second psychology syllabus के अनुसार क्या है एक एक क्लास चलने वाली है और नेट की क्लासेज भी क्या है हिंदी मीडियम के माध्यम से चलने वाली है। तो जितने बच्चे नए हैं अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी सब्सक्राइब कर दे, जिससे मैं जब भी क्लास स्टार्ट करूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो। तो चलिए आज के क्लास में यही तक, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्लास में किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।